ताक्या फॉसिबल फेक्टर से दो तीन लिख रही हूं में एंड फोर भी बनेगा फाइव भी बनेगा ठीक है हम वन से शुरू करते हैं एक्स को जब हम वन फुट करेंगे इसको मैं पी ओफ एक्स ले लेती तो पी ओफ वन इस एक्वल टो वन का क्यू माइनस 23 इंटु वन स्वेर प्लस 142 इंटु वन माइनस 120 यहां पर थोड़ी से स्मार्टनेस दिखा सकते हो अगर आपका फॉलिनोमियल में सभी टाम से पॉज पॉजिटिव या नेगटिव जिस से मर्जी शुरू करते हैं अभी यहां फिन माइनस वाली टाम्स भी थी तो हमने माइन इसको एक्स को जो है प्लस वन पुट किया अब सिंट्रिफाइब करके क्या आएगा यहां पर वन माइनस 23 प्लस 142 माइनस 120 नेगेटिव टरम्स को सब्सक्राइब करोगे तो देट विल गिव यू माइनस 143 और पॉजिटिव टाम्स को एड़ करोगे तो 143 तो ओवराल इस विल गिव यू जी जब आपका यह वेल्यू पुट करने पे पॉलिनोमियल जीरो बन जाता है इट मेंस जो आपने वेल्यू पुट की थी तो इसक मतलब क्या हुआ प्लस वन आप इधर लेया होगे यानिकी एकस माइनस वन इस और यहां पे जीरो की जगा क्या लिखनोंगे आप सेक्टर हमने इसका निकाल लिया एकस माइनस वन ठीक है तो दूबारा से सुनलो कि क्या स्टेप्स हमने फॉलो किये हैं क्यूबिक वाले में हिटन ट्राइल में अप्यूज करोगे आप वेल्यूज जो है वो पूट करके देखोगे वेल्यूज आपको मैंने बता दी कि जो यह वाला कॉंस्टेंट टर्म और जो इधर से आपका एकस क्यूब वाला टाम आएगा उन दोनों का प्रोड़क्ट आपने लेके चलना है उ वाल्यूज फिर फिर यह जो यहां पर जो भी नंबर होगा विद्ट साइन आप उधर लेके जाओगे साइन चेंच हो जाएगा और यहां पर जीरो की जगा वर्ड़ आप क्या कर दोगे तो एकस माइनस वन इस अफेक्टर ऑफ पी ऑफ एकस अब हमें बाकी के फेक्टर न करने के लिए हम क्या करेंगे तो डिवाइट करते तो डिविजन आपको आती है एट में की हुई है कि नहीं कि इसमें की हुई है बस्ती कि मैं एक बर दुबारा रिकॉल कर वादेती हूं तो अब हमने एकस माइनस वन से डिवाइट करना है लिए पी और एक्स को हाइस पॉवर देखनी आपने या फिर आप ऐसे कर सकते हो कि इनको डिक्रीजिंग पॉवर्स में आप लिएज़ पर वान है यहां पर हाइस पॉवर क्या है अपने सिंप्ली क्या करना है रफ में इधर से हाइस पॉवर वाली टर्म विड़ कोफिशेंट विड़ साइन उठाओ यहां से भी सेंग इधर हाइस पॉवर हमारी क्या है x3 अपान में क्या है x अब x3 को जब आप x से डिवाइड करोगे वाट क्यों गेट एक्स स्वेयर तो इट मींस पॉस्ट जो मुझे यहां पर लेना है डैट इस एक्स स्वेयर तो एक्स स्वेयर से इन दोनों को मल्टिप्लाइब कर दो x3 माइनस x स्वेयर उसके बाद इनके साइंस हम चेंज करते हैं हमेशा यह कैंसल आउट हो जाता है यह आपका माइनस 23 प्लस बान इस माइनस 22 एक्स स्वेयर प्लस 142 एक्स साइए एक ताम उतार लो मुझे है सारी उतारने की तो मैंने सब नों कर लिए अब कोफिशेंट यहां पे जो टाम है मेरी हाइस वह एक्स है यहां पे मुझे क्या चाहिए माइनस 22 टू एक्स स्वेयर तो फिर से आप रख में करो माइनस 22 एक्स स्वेयर को एक्स से डिवाइड करेंगे तो आई विल गेट मुझे जो नेक्स मेरा कोशेंट होगा वो मिल जाएगा एक्स इसको कट कर देगा तो इस विल भी माइनस 22 टू एक्स ठीक है अब माइनस 22 एक्स को इन दोनों से मल्टिप्लाइक करो माइनस 22 एक्स स्क्वेयर प्लस 22 एक्स एक्स फिर से फाइन्स चेंज कर दो यह से अब हमेशा करना ही यह कैंसल आउट हो जाएगा प्लस 142 माइनस 22 120 x minus 120 अब next 120 x or x 120 x को x से divide करो x से x cancel 120 यानि कि the next question will be plus 120 अब 120 को x से multiply करोगे तो 120 x minus 1 से multiply करोगे again science change करोगे और दोर्नों की दोर्नों टर्म्स आपकी कैंसल आउथ होके remainder is 0 ठीके remainder 0 बनता है अब हमने फिर से जो हमारा polynomial उसको rewrite करने इतना note down कर लो फिर मैं इसको इरेज कर रहे हुए कर दान है करो जल्दी करो अब हमने क्या करने देखो इसको री राइट करना है री राइट करने के लिए जो आप कोट से आइटिंग करते आ रहे हो डिविडेंड इस इक्वर्टों टू डिवाइजर इंटू कोशेंट प्लस रिमेंडर अब यहां पे यह डिविडेंट था का यह मैंने लिख लिया इस इक्वर्टों टू डिवाइजर क्या था एक्समाइनस 1 कोशेंट क्या है एक्स स्वेयर माइनस 22 एक्स प्लस 120 फ्लस रीमेंडर क्या है जी घुप सीट लगिए ना करू डै तेस अप दे अब वने जो है X-1 एक फेक्टर मुझे मिल गया दूसरी मुझे क्वाड़ितिक मिल रही एक तो मुझे इसको फर्दर फेक्टराइज करना तो आयं विल गेट ठथेक्टर तो इस इपल टू एक्स माइनस 1 इंटू अब सम मुझे चाहिए माइनस 22 प्रोड़क्ट चाहिए 120 प्रोड़क्ट पॉजिटिव है इत मींस दोनों नंबर्स का साइन सेम लेना है या तो दोनों नेगेटिव लोगे या दोनों पॉजिटिव लोगे और उनका सम हमने लेके चलना है तो 120 के आप माइनस 10 एंड माइनस 12 ठीक है दाट यू नोओ तो मैं इसको अब डिटेल में नहीं जा रही हूं इसके अदरवाइस आपको पेरिंग करके देखना पड़ेगा कि इस हिसाब से आपने लेके एक्समाइनस 12 किमानोन ओक्तॄ आपमन लेकैश माइनस में अपमन लिया लेट विड एक्समाइनस 12 यह दोनों फेक्तर्स 12 कॉमन लिया, we are left with minus 10. तो यह आगया आपका x minus 10. तो यह तीन फेक्टर्स क्यूबिक था, तो भी हाव गाट था थी फेक्टर्स. खेर रहे हैं? अब फिफ्ट में से में को बता दो कौन सा पार्ट कर वाँ प्रेशन नमबर फाइव में से. ट्राइज थर्ड हांजी? चलिए थर्ड क्वेशन कर रहे हैं, थर्ड में भी आर हैंग एक्सक्यूब प्लस 13 एक्सक्वेर प्लस 32 एक्स प्लस 20. प्लस 23 एक्स स्वेर plus 32 x plus 20 you're approaching 1 into 20 20 20 k factors plus minus 1 plus minus 2 then 4 अब यहां ध्यान दो क्योंकि सभी की सभी टर्म्स पॉजिटिव है तो 0 बनाने के लिए पॉजिटिव टर्म्स पुट करके हमें आंसर नहीं मिलेगा इत मीनस वी विल ट्राइदा नेगिटिव नंबर जो तो माइनस वन हमने पुट किया that will give you minus 1 q plus 13 into minus 1 square 32 into minus 1 plus 20 so this is minus 1 plus 13 minus 32 plus 20 33 minus 33 that is 0 यानी की x is equal to minus 1 is a 0 of p of x it means minus 1 इदर लेके आओगे x plus 1 is a factor of p of x ठीक है अब x plus 1 से डिवाइड करेंगे इतना कर लो अब x q plus 13 x square plus 32 x plus 124 इवाइड कर दो x plus 1 से पर्स्टर्म क्या आएगी कोशिशन की x q चाहिए x से डिवाइड करने x square डारेक्ट पता लगता है तो डारेक्ट कर लो लोगी तो आपको जैसे मैंने साइड पे राफ्ट में करके बताया है you can do in that way x square पे जाएगा this will be x cube plus x square साइंस चेंज करोगे यह कैंसल आउट हो जाएगा 12 x square plus 32 x plus 20 अब मुझे एक्स से डिवाइड करने चाहिए क्या 12 x square 12 x से प्लस 12 x से 12 x square plus 12 x साइंस चेंज कर देंगे नेगिटिव हो जाएगा यह कैंसल आउट होके 32 माइनस 12 20 x plus 20 अब x plus 120 x plus 20 चाहिए तो 20 से मल्टिप्लाय कर देंगे जिस विल बी 20 x plus 20 ठीक है रिमेंडर क्या आगया हमारे पास जीरो अब रिमेंडर जीरो आगया अब नेक्स स्टेप क्या होता है डिविदेंट इस एक्वाल तो डिवाइजर इन्टो पोशेंट प्लस रिमेंडर डिविदेंट क्या है एक्स क्यूब प्लस इस साइड लिख दू यहां पर एक्स क्यूब प्लस 13x स्वेयर प्लस 32x इस यहां डिविदेंट इस इक्वाल तू डिवाइजर क्या था एक्स प्लस वन पोशेंट क्या है एक्स स्वेयर प्लस 12x प्लस 20 एंडर रिमेंडर इस जीरो चिक है तो मैंने उसको प्लस जीरो नहीं लिखा अब इसको स्प्लेट करना है मिडल टर्म संट्वेल चाहिए प्रोड़क्ट 20 चाहिए डारेक्स पता लग रहे है तू एंड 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 तो एक्स प्लस वन इंटू एक्स स्क्वेयर प्लस 12 एक्स प्लस 10x प्लस 20 दो दो करके टाम्स लेलो मैं अब डारेक्स लिख रही हूं आंसर अब एक्स्टेप स्किप कर दिया है यू आर नोट सपोस्ट तू स्किप दिस्टेप कोई बात नहीं आना वैसे एक्स प्लस टूई है क्योंकि कॉमन जब आप ले रहे हो एक्स प्लस टू आएगा आप क्योंकि प्रॉड़क्ट जो है वह आपका कॉम्यूटेटिव है तो और इनका चेंज कर सकते हो आप आगे पीछे लिख सकते हो कोई फर्थ नहीं पड़ेगा ठीक है तो आपका स्लेबस मैंने चेंज कर दिया है तीन रिवीजन टेस्ट रोने हैं कल जो सेंट किया था मॉर्मिंग व हो गया है जो हमारे रिवाइज हो चुके हैं पॉलिनोमियल्स एंड सर्फिस एरिया एंड वॉल्यूम फॉस्ट रिवीजन टेस्ट आपका वही होगा ठीक है फिफ्टीन मार्क्स का टेस्ट होगा टेस्ट विल भी कंडुक्टेड ऑफ लाइंगे तो प्रिपेयर आपके दो दो करके हैं ज्यादा नहीं है तो यू कैन एजी लीडिए को कल वला लास्ट केशन बताएंगे क्या था है इस टेके है हुआ है हुआ है चल इ लियर लळवेवन इफ था is if x plus 1 by x is equal to 5 then find the value of x cube plus 1 by x cube kya statement दोली है मैंने बाते ज्यादा जरूरी है x plus 1 by x हमें 5 की बने we are to find the value of x cube plus 1 by x cube हाँ cubing both sides लोगे x plus 1 by x whole cube is equal to 5 cube कौन सा फामूला लगेगा अब यह कैंसल आउट हो जाएगा x plus 1 by x की value हमें 5 गिवन है तो x cube plus 1 by x cube plus 3 in to 5 is equal to 125 तो हमें x cube plus 1 by x cube की value निकालनी है तो यह तो यह तो यह 25 किके अब नेक्स्ट थोड़ा सा लेवल उठा रहे हैं if x plus 1 by x is equal to root 5 then find the value of x square plus 1 by x square and यह तो simple है x to the power 4 plus 1 by x to the power 4 x plus 1 by x is equal to root 5 then find x square plus 1 by x square and x to the power 4 plus 1 by x to the power 4 and 2 by x square and x to squaring both sides तू वे बी रुट 5 का प्रू वाइवे और आपका हो गया बच्च फेंड है ना आपका नेम का यह squishy हो गया complete में है चलिए यह स्क्वेइर जाएंगे यह एक स्क्वेइर प्लस वन वाई एक स्वेर क्या है हमारे पास अब मुझे निकालना है x to the power 4 plus 1 by x to the power 4 तो फिर से जो यह आया है हमारा इसकी फिर से squaring कर दोगे तो squaring both sides again sbs is short for squaring both sides ठीक है हाँ जी तो यह x to the power 4 हो जाएगा यह 1 by x to the power 4 plus 2 into x square into 1 by x square is equal to 9 यह cancel out okay plus 2 उधर minus हो जाएगा तो 9 minus 2 विल गिव यू 7 तो x to the power 4 प्लस 1 by x to the power 4 विल गिव यू the value 7 तो अब मुझे गिवने इस एक्सस्वेर यह ला हो गया सबका x square plus 1 by x square equal to 66 x square plus 1 by x square equal to 66 then find the value of x minus 1 by x कर्दू ही रेज हो गया हांजी जिसकी value निकालनी है उसी का क्या कर दोगे square कर दोगे square value given है तो square कर दोगे so squaring x minus 1 x whole square का formula लगा लेंगे मुझे value किसकी निकालनी है x minus 1 by x की तो इसका square ले लिया हमने this is equal to x square plus 1 by x square minus 2 into x into 1 by x यह cancel out हो जाएगा x square plus 1 by x square क्या value given है 66 और minus क्या रह गया यहां पे 2 तो answer क्या गया 64 लेकिन मुझे x minus 1 by x whole square की यह value मिली है क्योंकि 8 का square भी 64 माइनस 8 का square भी 64 तो इस वेल्यू विल बी प्लस माइनस 8 तो इसी तरीके से x square plus 1 by x square की कोई और value and find x plus 1 by x भी आ सकते है तो same way में आप करेंगे चलो एक करके दिखाओ मुझे a to the power 12 a to the power factorize करने a to the power 12 plus b raised to power 12 a raised to power 12 plus b raised to power 12 you are to factorize this क्यूबिक फर्म में कनवर्ट करोगे 12 को क्या लिख लोगे a to the power 4 अप कौन सा फर्मुला यू सो जाएगा ठीक है याद है फर्मुला चलो करो फर्मुले आइटेंटिटी इस लान है तो सम्सी जी ली हो जाएंगे अदर्वाइज इपिल बीडिफिकल फोर यू पीपल तो दूट पैस्ट्टिंस attendance कौन लिख रहा है 157 तिल देन यू दो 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 डैसने अलान शुट्टेंस 16 28 29 31 33 36 37 39 अनुष्का पूर यू यू जए झैं धविश्टिट्टिव जट्यू हटीन है हटीन है टोटल हर सिम्रें यू आटो सेंट मे यूर मैस्ट नोट्बुक टोड़ एट आव तो फॉर्वड तो प्रिंसिपल माम साइमन यू आल्सो जिनके लास्ट डिजट सिक्स हैं पहले आज मुझे वो बच्चे सेंट करेंगे रेस्ट अब नोट्बुक्स आइविल सेंड यू साइड बाइसाइड वाइसाइड शेकिंग ने तू वाला जो सेबस हैं जो मैंने सेंड किया है एड़ जितने आपके चेक हैं नो नीट तू सेंड अगर सभी अंचेक थे सबीसेंट पीटी वाले चेक्टेंस आरे सिरफ पीटी फोर वाले सेंड करोगा आपके तो जो है वो चारों टर्म्स के एड़ होके 200 में से फिर 100 कंवर्ट करते हैं मतलब चारों टर्म्स के एड़ हो जाती हैं एग्रीगेट आपका बनता है 200 में से होगे हो माक्स उसको बाइटू करके 100 में से और इस बार का जो है वह एन्वल बेस्ट बनेगा टाम बन प्लस टाम टूप टूप टिक है वेटेज बेस्ट आइटिंक आप लोगों का इस बार नहीं लेंगे क्योंकि बोर्ड के अकॉर्डिंग भी हम स दूपार 4 x plus y a square x square plus y square minus this chalya बताईए a to the power 4 square b to the power 4 square minus a to the power 4 b to the power 4 okay clear hmm carrying किसको कि यह कौन सा निया आप लॉफ एक्सपोनेंट बना रहे हैं हां तो ए बी रेस्ट फार फोर 16 थोड़ा हो जाएगा तो ऐसे लिखे रहने दोस्को बेसे सेम है अगर मल्टिप्लाय करते हुए पावज एड करते हो पावज सेम है बेसे डिप्रेंट है तो दे आर रिटन इन दे सेम ब्रेकेट मुल्टिप्लाय नहीं करो गया तो एबी रे टिक है तो वान मिनुट इस लेफ्ट अगर कोई डाउट है किसी का तो यू कैन आस्क अधर वाइस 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 ने मैसेज पड़ा है मेरा मैंने क्या कुछ है मैंने कुछ है मैंने कुछ है रिवीजन टेस्स टू मैं टू की रिवीजन कल शुरू करवाऊंगी वन वाले दोनों चैप्टर्स मेरे हो गई है okay fine then thank you have a nice day